Hello everyone, welcome back to Afreen spices. तो आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही चटपटी रेसिपी। आज हम बनाएंगे Chicken chatpata और ये इतना जल्दी और इतनी ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होती है कि आप इसे बिना बनाए रह नहीं पाएंगे। तो इस रेसिपी को पूरा देखिएगा। और ये Chicken chatpata की रेसिपी आसान होने के साथ साथ बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस है। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक करना और वीडियो को ज़रूर पूरा देखना। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैंने हाफ़ के जी Chicken ले लिया है, बोन के साथ लिया है। आप चाहें तो बोनलेस भी ले सकते हैं। इसे अच्छे से क्लीन कर लिया है। तो अब हम इसको मैरिनेट करेंगे। तो यहाँ पर वन टीस्पून हम डालेंगे इसमें Garam masala, वन टीस्पून काली मिर्च का पाउडर, वन टीस्पून ज़ीरा का पाउडर, वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, वन टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, वन टीस्पून धनिया पाउडर, वन टेबल स्पून नींबू का रस, थ्री टेबल स्पून हम इसमें डालेंगे दही। और यहाँ पर उसके बाद हम डालेंगे वन टीस्पून नमक और वन टीस्पून से थोड़ा सा कम हम डालेंगे यहाँ पर हल्दी पाउडर और वन टेबल स्पून हम डाल देंगे इसमें Oil. तो अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से हम हाथों की मदद से मिला लेंगे। तो यहाँ पर देखिए इसे इस तरह से अच्छे से मिला लेना है। और ये रेसिपी इतनी ज़्यादा इजी है कि आपको झटपट बनाने में आसानी होगी। तो यहाँ पर देखिए ये अच्छे से मिक्स हो चुका है। इसे आधे घंटे के लिए मैरिनेट होने के लिए छोड़ देंगे। तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर एक पैन में मैंने करीब थ्री टेबल स्पून Oil ले लिया है। Oil को गर्म होने देंगे और मैरिनेट किया हुआ सारा Chicken हम इसमें डाल देंगे। और Chicken डालने के बाद इसे एक बार अच्छे से चला लेना है। तो देखा ये रेसिपी कितनी आसान है। तो यहाँ पर इसकी लिड को लगा देंगे और सात से आठ मिनट के लिए हमें इसे लो फ्लेम पर कुक करना है। लो से मीडियम फ्लेम पर इसे कुक करेंगे। तो आठ मिनट हो गए हैं, Chicken अब अच्छे से कुक हो चुका है। तो अब हम इसे खुला रखकर पकाएंगे। तो देखिए यहाँ पर इसे इस तरह से एक बार अच्छे से चला लेना है।
और उसके बाद हमें इसे तब तक पकाना है जब तक कि ये पूरी तरह से अच्छे से ड्राई ना हो जाए, जो भी इसमें मॉइस्चर है वो ख़त्म ना हो जाए। तो बीच-बीच में हम इसे इस तरह से चलाते रहेंगे। आप चाहें तो गैस की फ्लेम को हाई भी रख सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए ये अच्छे से ड्राई हो चुका है और Chicken भी अच्छे से फ्राई हो चुका है। तो यहाँ पर हम गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और यहाँ पर उसके बाद हम इसमें डालेंगे पाँच कड़ी पत्ता। यहाँ पर मैंने चॉप्ड कर लिया है, वो हम इसमें डाल देंगे। और उसके बाद यहाँ पर डालेंगे हम थोड़ा सा धनिया और फिर इसे हम अच्छे से एक बार मिक्स कर देंगे। और मिक्स कर देने के बाद हम यहाँ पर गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और गर्मा गर्म इसे करेंगे सर्व। तो देखिए झटपट हमारा Chicken chatpata बनकर तैयार है। आप इस स्टार्टर को ज़रूर ट्राई करिएगा, ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है और घर में आपके सबको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और एक लाइक करते हुए जाएं। Thank you for watching.